एक्सलिंसीज, ब्रिक्स बिजनेस समधाय के लीडर्स, आप सबको नमस्कार, मुझे खुशी है कि दक्षिन आफरिका की भूमी पर रखते ही हमारे कारकम की शुरुवात ब्रिक्स बिजनेस फार्म से हो रही है सबसे पहले मैं राश्पती रामा फोसा को उनके निमंत्राण और इस बैटे के आवजन के लिए बहुत बहुत धन्वाद देता हूँ ब्रिक्स बिजनेस काउंसिल को दस्वी वर्जगांट पर बहुत बहुत बधाई और शुबकामनाई देता हूँ पिछले दस वर्जगांट में ब्रिक्स बिजनेस काउंसिल ने हमारे आर्थिक सहयोग को बढ़ाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमे का निभाई है 2009 में जब ब्रिक्स की पहली समिट आविजित की गई थी तब विश्व एक बड़े आर्थिक संकर्चे बहार आ रहा था उस समय ब्रिक्स वैश्विक अर्थववस्ता के लिए एक आशा की किरण के रुप में उबरा था वर्तमान समय में भी कोवीड महमारी तनावों और विवादों के बीच विश्व आर्थिक चुनोतियों से जूज रहा है ऐसे समय में ब्रिक्स देशों के एक बार फिर महत्वपूर भूमी का है फ्रेंट्स वैश्विक अर्थववस्ता में उथल पूथल के बावजूद भारत आज विश्व की फास्टेस ग्रोइंग मेजर एकॉनमी है जल्द ही भारत फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी बन जाएगा इस बात में कोई संदे नहीं कि आने वाले वर्षों में भारत विश्व का ग्रोथ एंजिन होगा यह इसलिए है क्योंकि भारत ने आपदा और मुश्किलों के समय को आर्थिक सुधार के अउसर में परिवर्तित किया पिछले कुछ वर्षों में हमने मिशन मोड में जो रिफाउम्स किये हैं उनसे भारत में इज अब दुइंग बिजनेस में लगातार बढ़ोतरी हुई है हमने कंप्लाइंस बर्डन को कम किया है रेट टेप को हटा कर रेट कार्पेट विछा रहे हैं GST और Insolvency and Bankruptcy Code के लागू होने से Investor Conference बढ़ा है रक्षाव और अंतरिक जयसेक्षेत्र जिन को प्रतिबंदित माना जाता था आज प्रावेट सेक्टर के लिए खोल दिये गए हैं हमने Public Service Delivery और Good Governance पर विशेश रुपसे ध्यान के इंद्रित किया है टेक्नलोजी के इस्तमाल से भारत ने Financial Inclusion की और एक बड़ी छलांग लगाई है इसका सबसे अधिक लाप हमारी ग्राण्मेर महिलाओं को मिला है आज एक लिक से भारत में करोडों लोकों को डारेक बेनिफिट ट्रांसफर किये जाते हैं अब तक 360 बिलियन डॉलर से भी अधिक ऐसे ट्रांसफर किये जा चुके हैं इससे सर्विस डिलिवरी में पारजर सिता बढ़ी है और प्रस्टाचार और मिल्डे में कम हुए हैं प्रती गिगाबेट डाटा की कीमत में भारत सबसे कुफायती देशों में हैं आज भारत में स्ट्रीट वेंडर से लेकर बड़े-बड़े शॉपिंग मौन सक यूपी आई यान विनाइभाइड पेमेंट इंटर्परेस का इस्तिवाल किया जाता है आज विश्टो के सबसे अधिक डिजिटल ट्रांजिक्शन वाला देश भारत है विए ही फ्रांस सिंगापूर जैसे देश इस प्लेट्फॉर्म से के साथ जुड़े हैं ब्रिक्स देशों के साथ भी इस पर काम करने के लिए अनेक संभावना है भारत के इंफ्रासेक्टर में बड़े पैमाने पर हो रहे निवेश से देश का परिद्रश्य बदल रहा है इस वर्ष के बजेट में हमने इंफ्रासेक्टर के लिए लगभग 120 बिलियन डॉलर का प्रावधान रखा है इस निवेश के माद्धम से हम भविश के एक नए भारत की मजबुत नीव रख रहे हैं रेल, रोड, वाटरवे, एरवेज हर खेत्र में तेज गती से बड़लाव आ रहा है आज भारत में 10,000 किलोमेटर प्रतिवर्ष के रप्तार से नए हाइवे बन रहे हैं पिछले नव वर्ष में एरपोर्ट के संख्या दोगुनी हुई हैं निवेश और उत्वादन को बढ़ाने के लिए हमने प्रोड़क्शन निंक इंसेंटिव स्केम्स लागू की हैं लॉजिक्स इस कोग्स कम होने से भारत का मैनुफेक्टर सेक्टर कॉम्पिटिटिव हो रहा है रिनियूबल एनर्जी के ख्षेतर में भारत वर्ल लीडर में से एक है हम भारत को सोलार एनर्जी, बीन एनर्जी, इलेक्टिव वेहिकल्स, ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन एमोनिया जैसे ख्षेतरों में ग्लोबल मैनिफेक्टिरिंग हब बनाने के लिए सक्रिय रूप से कर्म उठा रहे हैं स्वाभाविक है कि इससे भारत में रिन्यूबल टेक्नोलोजी का एक बड़ा मार्केट बनेगा आज भारत में विष्टो का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप एको सिस्टिम है भारत में इस समय सों से भी अधिक यूनिकॉम है IT, टलिकॉम, फिंटेक, AI और समिकंडरक्टर्स जैसे क्षेत्रों में हम मेक इन इंडिया, मेक फॉर्द वर्ल के वीजन को आगे बढ़ा रहे हैं इन सभी प्रयासों का सामाने जनके जीवन पर प्रत्यक्ष रूप से सकारात्पक प्रभाव पढ़ा है पिछले नव वर्षों में लोगों के आये में लगवग तीन गणा वृद्धी हुई है भारत के आर्थिक विकास में महिलाओं के शसक्त भागीदारी रही है IT से लेकर स्पेस तक, बैंकिंग से लेकर हेल्थ केर तक महिलाए पुरुसों के साथ कंदे से कंदा मिलाकर देश की प्रख़ति में योगदान दे रही है भारत के लोगों ने 2047 तक एक विक्सित रास्ट बनाने का संकल्प लिया है Friends, मैं आप सभी को भारत की विकास यात्रा में सामिद होने के लिए आमंत्रित करता हूँ COVID महमारी ने हमें resilient और inclusive supply chain के महत्व को सिखाया है इसके लिए आपसी विश्वास और पारदर सिता बहुत ही महत्वपून है हम एक दुसरे की ताकतों को जोड़ कर पूरे विश्व खास तोर पर Global South के कल्यान में महत्वपून योगदान दे सकते हैं एक्सलेंसी मैं एक बार फिर ब्रिक्स बिजनेस जगत के लीडर्स को उनके योगदान के लिए बढ़ाई देता हूँ इस मिटिंग के शांदार आयोजिन के लिए मैं मेरे मित्र राश्पति रामा फोसा का भी आफ़ार वेक्त करता हूँ बहुत दन्यवाद